हेलो दोस्तों, आज हम करेंगे अप्रैल महीने की मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर जो hssc अपने एग्जाम में पूछ सकता है, और आपका करंट अफेयर का रिवीजन भी हो जाएगा और आपके लिए एक टेस्ट के तौर पर भी। आप प्लीज़ कमेंट जरूर करना आपको कितने क्वेश्चनों का आंसर पहले पता था। तो चलते क्वेश्चन नंबर वन पर। दोस्तों सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड लिए गए हैं आपका, ताकि आपका रिवीजन भी हो सके। तो क्वेश्चन नंबर वन है, हाल ही में तीन अप्रैल को दुष्यंत चौटाला का कौन सा जन्मदिवस मनाया गया था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो इनका तैंतीसवां जन्मदिवस मनाया गया था हाल ही में तीन अप्रैल को। अब इनके बारे में जान लेते हैं कुछ। सीएम दुष्यंत चौटाला का तैंतीसवां जन्मदिवस मनाया गया था। इनका जन्म हुआ था तीन अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठासी को हिसार में हुआ था। और इन्होंने एक जननायक जनता पार्टी की स्थापना भी की हुई है, जिसकी स्थापना दिसंबर दो हज़ार अठारह में जींद जिले से की थी। और ये हरियाणा के छठे उप मुख्यमंत्री भी है। दोस्तों प्लीज़ कमेंट जरूर करना आपको कितने क्वेश्चनों का आंसर पहले पता था। क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा राज्य बाल कल्याण परिषद का नया महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो प्रवीण अत्री को इसका नया सचिव नियुक्त किया गया है। और प्रवीण अत्री को सचिव नियुक्त किया गया है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो एक अप्रैल उन्नीस सौ इकहत्तर को, और मुख्यालय चंडीगढ़ में हरियाणा राज्य बाल कल्याण परिषद का। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा के किस जिले के सल्लाहेड़ी गवर्नमेंट महिला कॉलेज का नाम बदलकर शहीद lieutenant Kiran Shekhawat government college for women Sallahedi कर दिया? तो किस जिले में पड़ता है ये कॉलेज? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो मेवात या नूह जिले में पड़ता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चार है, कौन सा राज्य ग्रामीण यानी कि प्रधानमंत्री सड़क ग्रामीण के निर्माण में लक्ष्य प्राप्त करने वाला पहला राज्य बन गया? तो सबसे पहले इसका लक्ष्य किसने प्राप्त किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो हरियाणा ऐसा पहला राज्य बन चुका है जिसने इसका राज्य ग्रामीण सड़क का निर्माण सबसे पहले किया है। न पढ़ लेते इसके बारे में। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तीसरे चरण का पहला बेंच सफलतापूर्वक पूरा करने वाला हरियाणा पहला राज्य बना है, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा के किस जिले के मुकेश डांगी का दिव्यांग प्रीमियर लीग में दिल्ली टीम में चयन हुआ है? तो किस जिले से बिलोंग करते हैं मुकेश डांगी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो ये सिरसा जिले से बिलोंग करते हैं। दोस्तों आप ये अदर ऑप्शन आपको इसमें PDF से पाए पढ़ लेना जो एक्स्ट्रा डिटेल दी है, क्योंकि ये वीडियो लंबा हो जाएगी और आपका भी जी उतरने लगेगा। तो मैं आपको फटाफट रिवीजन के तौर पर करवा देता हूँ, जो इंपॉर्टेंट है उनके बारे में बता दूंगा। हरियाणा की कितने खिलाड़ियों का senior Asian boxing boxing championship में चयन हुआ है? तो कितने खिलाड़ियों का हुआ है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो छः खिलाड़ियों का। अब जान लेते कौन कौन है। मोनिका है रुड़की रोहतक से, साक्षी ढांडा भिवानी से, जैस्मिन लंबोरिया भिवानी से, पूजा बोहरिया भिवानी से, स्वीटी बुरा हिसार से और अनुपमा कुंडू पलवल से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात है, हरियाणा सरकार ने राज्य को कब तक मलेरिया मुक्त करने का लक्ष्य रखा है? तो कब तक मलेरिया मुक्त करने का लक्ष्य रखा है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो दो हज़ार बाईस तक।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ है, हरियाणा में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आवास निम्नलिखित योजना के तहत मिलने वाली राशि को अब कितना बढ़ाकर कर दिया है? तो अब कर दिया अस्सी हज़ार रुपये। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नौ है, हरियाणा की खिलाड़ी मनु भाकर टोक्यो ओलंपिक में कितने खेलों में भाग लेगी? तो जो भी टोक्यो ओलंपिक में खेलने वाली मनु भाकर ये कितने खेलों में भाग लेगी भारत की तरफ से? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो तीन खेलों में भाग लेगी। तो कौन कौन से देख लेते हैं, तीन खेलों में भाग लेगी। तो दस मीटर एयर पिस्टल, एक पच्चीस मीटर एयर पिस्टल में और एक मिश्रित है पच्चीस मीटर मीटर पिस्टल में। और मनु भाकर गोरिया झज्जर से बिलोंग करती है। जन्म हुआ था अठारह फरवरी दो हज़ार दो को और ये शूटिंग खेल से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर दस है, हाल ही में जारी वर्ष 2021 की रिपोर्ट के अनुसार हरियाणा के किस जिले में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वालों की संख्या सबसे ज़्यादा है? तो किस जिले में सबसे ज़्यादा है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो हिसार जिले में से सबसे ज़्यादा गरीब लोग रहते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, हरियाणा के किस जिले में पीएम आवास योजना के तहत सबसे ज़्यादा आवासों का निर्माण किया जाएगा? तो किस जिले में किया जाएगा? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो फरीदाबाद में। दोस्तों ये पार्ट वन है अप्रैल महीने की करंट अफेयर का, PART -2 आपको जल्दी मिल जाएगा और इन, इन दोनों की PDF आपको PART -2 में मिलेगी। इनकी PART -2 में आपको मिक्स पूरी कर, अप्रैल महीने की करंट अफेयर मिल जाएगी। क्वेश्चन नंबर बारह है, केंद्र सरकार ने चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय में एबिक सेंटर स्थापित करने के लिए कितने करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो दो करोड़ तेरह लाख रुपए की। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरह है, हरियाणा के किस जिले में राज्य का पहला ट्रैफिक की कोर्ट स्थापित किया है? दोस्तों ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो किस जिले में स्थापित किया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो फरीदाबाद जिले में स्थापित किया गया है। और देश का पहला सबसे पहला ट्रैफिक ई कोर्ट दिल्ली में स्थापित किया था। क्वेश्चन नंबर चौदह है, हरियाणा सरकार कितने किलोमीटर पर एक संस्कृति मॉडल स्कूल बनाएगी? तो हरियाणा सरकार ने घोषणा की है कि वह हर दस किलोमीटर पर एक मॉडल संस्कृति स्कूल बनाएगी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार हरियाणा में कितने परिवार बेघर हैं? तो कितने परिवार बेघर हैं? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो इक्यावन हज़ार आठ सौ इकतालीस परिवार बेघर हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है, हरियाणा के कितने जिलों में मातृ शिशु मृत्यु दर को कम करने के लिए मदर चाइल्ड हेल्थ सेंटर खोले जाएंगे? तो कितने जिलों में खोले जाएंगे? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो हरियाणा के चार जिलों में ये सेंटर खोले जाएंगे। चार जिले पढ़ लेते कौन से हैं? यमुनानगर, सोनीपत, कुरुक्षेत्र और पलवल।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है, हरियाणा राज्य में पीएम आवास योजना के तहत कुल कितने मकान बनाए जाएंगे? तो कुल कितने मकान बनाए जाएंगे? पहले हमने पढ़ा था वो किस जिले में ज़्यादा बनाए जाएंगे, अब कुल कितने हरियाणा में कितने बनाए जाएंगे? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। तो क्वेश्चन नंबर अठारह है, हरियाणा राज्य से कितने निशानेबाज खिलाड़ियों का टोक्यो ओलंपिक के लिए चयन हुआ है? तो कुल कितने खिलाड़ियों का टोक्यो ओलंपिक 2021 के लिए हरियाणा से चयन हुआ है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन बी, तो चार खिलाड़ियों का चयन हुआ है निशानेबाजी में। कौन कौन से हैं? तो मनु भाकर है झज्जर जिले से, पानीपत से अश्विनी सिंह देसवाल और अभिषेक वर्मा, और यमुनानगर से है संजीव राज-, राजपूत। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, सड़सठवें नेशनल फिल्म अवार्ड में किसे बेस्ट हरियाणवी फिल्म चुना गया है? तो किसे चुना गया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सी तो छोरिया छोरों से कम नहीं, इस फिल्म को सड़सठवें नेशनल फिल्म अवार्ड में बेस्ट हरियाणवी फिल्म चुना गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बीस है, हरियाणा सरकार ने संस्कृत को भाषा यानी कि संस्कृत भाषा को बढ़ावा देने के लिए या पढ़ने वालों के लिए किस नाम से यूट्यूब चैनल शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर वह क्या होगा? तो आंसर बी होगा, हरियाणा संस्कृत अकादमी के नाम से। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, हरियाणा के किस गांव के रेफरी बिंद्रा मलिक कजाकिस्तान की दो इंटरनेशनल चैंपियनशिप में रेफरी की भूमिका निभाएंगे? तो किस जिले से बिलोंग करते हैं बिंद्रा मलिक? तो राइट आंसर होगा, और किस गांव के हैं? तो ऑप्शन ए खानपुर कला और सोनीपत गांव से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बाईस है, हरियाणा राज्य में कब से कब तक इंटरनेशनल यूथ फेस्टिवल बनाया जाएगा? आपके लिए क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, तो अट्ठाईस अक्टूबर से तीन नवंबर तक हरियाणा में इंटरनेशनल यूथ फेस्टिवल मनाया जाएगा। आप नीचे पढ़ लेना डिटेल से। हरियाणा के किस जिले में फ्लिपकार्ट कंपनी एशिया का सबसे बड़ा सेंटर स्थापित करने जा रही है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो गुरुग्राम में फ्लिपकार्ट कंपनी एशिया का सबसे बड़ा सेंटर स्थापित करने जा रही है। दोस्तों आपको मैं फुल डिटेल के साथ इसलिए नहीं पढ़ा रहा क्योंकि आपके लिए सिर्फ रिवीजन टाइप है, जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है मैं आपको बता दूंगा। मैंने आपको पहले फुल डिटेल के साथ पढ़ा दिया है, या अब, अब सिर्फ आपके लिए रिवीजन है। प्लीज़ आप PDF से पढ़ लेना क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी और आपका भी जी उतरने लगेगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, हाल ही में चौधरी देवीलाल की कौन सी पुण्यतिथि मनाई गई है? तो कौन सी पुण्यतिथि मनाई गई है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, तो इसकी बीसवीं पुण्यतिथि मनाई गई है। और हाल ही में इसके, इसके पोते मान लो दुष्यंत चौटाला की कौन सी जन्मदिवस मनाई गई थी? तो तैंतीसवां जन्मदिवस मनाया गया था। अब इसके बारे में बता देता हूँ, जन्म हुआ था पच्चीस सितंबर उन्नीस सौ चौदह को और मृत्यु हुई थी छः अप्रैल दो हज़ार एक को। और हरियाणा के मुख्यमंत्री भी बन चुके हैं। कब बने थे? उन्नीस सौ सतहत्तर में बने थे, उन्नीस सौ सतासी में, और उप, उप प्रधानमंत्री भी बन चुके हैं उन्नीस सौ नवासी में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, हरियाणा सरकार ने राज्य का नया राज्य निर्वाचन आयुक्त किसे नियुक्त किया? ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो किसे नियुक्त किया गया? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो श्री धर्मपत सिंह को, और दलीप कुमार की जगह इन्हें नियुक्त किया गया है।
और हरियाणा राज्य निर्वाचन आयोग की स्थापना हुई थी अठारह नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, हरियाणा की किस यूनिवर्सिटी में जड़ी बूटियों पर रिसर्च किया जाएगा? तो किस यूनिवर्सिटी पर किया जाएगा? तो option A Maharishi Valmiki Sanskrit university Kaithal जड़ी बूटियों पर यानी कि आयुर्वेद दवाई बनाने के लिए जड़ी बूटियों पर शोध करेगी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सताईस है, हरियाणा सरकार ने पानी की हर बूंद बचाने के लिए कितने वार्षिक योजना बनाई है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो द्विवार्षिक योजना बनाई है हरियाणा सरकार ने पानी को हर बूंद को बचाने के लिए। दोस्तों आप कमेंट जरूर करना आपके कितने क्वेश्चन ठीक पाए, और वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, हरियाणा के किस जिले में शीतला माता मेडिकल कॉलेज बनाया जाएगा? शायद इसका तो आपको पता ही होगा क्योंकि शीतला माता मंदिर कहाँ पर है, तो गुरुग्राम में मनाया जाएगा ये। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, हरियाणा सरकार ने नौवीं से बारहवीं कक्षा तक के विद्यार्थियों को मुफ्त शिक्षा देने के लिए हर साल कितने करोड़ रुपए खर्च करेगी? तो इसका क्या आंसर होगा, राइट आंसर क्या होगा इसका? तो ऑप्शन सी, तो 350 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे हर साल नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थियों को मुफ्त शिक्षा देने के लिए। क्वेश्चन नंबर तीस है, हरियाणा सरकार शीतला माता मंदिर के जीर्णोद्धार के लिए कितने करोड़ रुपए खर्च करेगी? ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो 200 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे गुरुग्राम के शीतला माता मंदिर के जीर्णोद्धार या उसकी मरम्मत के लिए। और इसका मुख्यमंत्री कौन होता है? इसका अध्यक्ष होता है शीतला माता मंदिर का मुख्यमंत्री भी, जो भी हरियाणा का होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतीस है, हरियाणा सरकार पौधागिरी अभियान के तहत राज्य के 2000 गांव में कितने करोड़ पौधे लगाएगी? तो तीन करोड़ पौधे लगाए जाएंगे राज्य के 2000 गांव में। और हमारे वन मंत्री कौन है आपको पता होगा, तो प्लीज़ कमेंट जरूर करना। वन मंत्री कौन है बता देता हूँ आपको, कंवरपाल गुर्जर है। और ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, हरियाणा वन विभाग के प्रधान मुख्य संरक्षक है वी एस तंवर, और ये अमरिंदर कौर की जगह इन्हें नियुक्ति दी गई क्योंकि अमरिंदर रिटायर हो चुकी है और वह हरियाणा की नहीं भारत की प्रथम ऐसी महिला थी जो किसी वन विभाग की मुख्य संरक्षक थी। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, जल शक्ति अभियान के तहत देश के दस शहरों में से हरियाणा के किस जिले का नाम या किस शहर का नाम शामिल किया गया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो रोहतक शहर का। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, हरियाणा के किस जिले की पारुल धनखड़ गुजरात में सिविल जज बनी है? तो किस जिले से बिलोंग करती है पारुल धनखड़? तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन, प्लीज़ आप कमेंट जरूर करना ये किस से बनी आपको मैं फिर बता दूंगा। तो राइट आंसर क्या होना चाहिए इसका? तो यह झज्जर जिले से बनी है, झज्जर जिले के रेया डावला गांव की पारुल धनखड़ गुजरात में जज बनी है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, हाल ही में पूर्व स्पीकर सतबीर सिंह का अध्ययन का निधन हो गया है, वह कब से कब तक हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष रहे थे? तो कब से कब तक रहे थे? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो 2000 से 2005 तक में हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष रह चुके हैं। और वर्तमान हमें हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता जो पंचकुला से विधायक भी हैं।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, हाल ही में किस जिले के अंशु मलिक ने कुश्ती में ओलंपिक के लिए कोटा हासिल किया? तो अंशु मलिक किस जिले से बिलोंग करती है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो जींद जिले से बिलोंग करती है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, हरियाणा सरकार ने कितने लाख पशु किसान क्रेडिट कार्ड बनाने का लक्ष्य रखा है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो आठ लाख। दोस्तों आप कमेंट जरूर करना आपके कितने आंसर ठीक थे। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, हरियाणा में वर्ष 2021 के दौरान कितने लिंगानुपात को हासिल करने का लक्ष्य रखा? आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये, हरियाणा सरकार ने वर्ष 2021 में कितने प्रतिशत लिंगानुपात यानी कि कितना लिंगानुपात पाने का लक्ष्य रखा है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो 935 प्लस लिंगानुपात पाना चाहती है हरियाणा सरकार 2021 में, और 2020 में हरियाणा का लिंगानुपात था 922। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, हरियाणा में भूजल से संबंधित काडा का नाम बदलकर क्या रख दिया? तो काडा का नाम बदलकर मिकाडा रख दिया। मिकाडा क्या है? इनकी माइक्रो इरिगेशन एवं command area development authority. Question number उनतालीस है, हरियाणा राज्य के किस जिले के पीरियड चार्ट अभियान पर बॉलीवुड फिल्म बनाई जाएगी? तो किस जिले से शुरू हुआ था पीरियड चार्ट अभियान? तो ये शुरू हुआ था मेवात जिले से या नूंह जिले से। क्वेश्चन नंबर चालीस है, हरियाणा के पहलवान बजरंग पुनिया ने माटियो पेलिकॉन रैंक की कुश्ती में कौन सा पदक जीता है? तो उन्होंने जीता है ऑप्शन ए, स्वर्ण पदक जीता है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, हरियाणा सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया है? तो इसे सम्मानित किया गया ऑप्शन सी, तो भगवती देवी को, और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है आठ मार्च को। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर हरियाणा की विधानसभा में कितने घंटे महिलाओं का राज रहा था? ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो कितने घंटे महिलाओं का राज रहा था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन तीन घंटे तेईस मिनट महिलाओं का राज रहा था। इसके बारे में बता देता हूँ क्योंकि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस को कुल चार घंटे अड़तालीस मिनट तक संसद चली थी, इनकी हरियाणा की विधानसभा चली थी। इसी कार्रवाई में तीन घंटे तेईस मिनट तक महिलाओं का संसद पर राज रहा था। इनमें पांच महिलाएं शामिल थी। किरण चौधरी तोशाम से विधायक हैं, सीमा तिखरा बड़खल से विधायक हैं, नैना चौटाला बाढ़सा विधायक से और गीता भुक्कल झज्जर से विधायक हैं और एक है निर्मल रानी गन्नौर से विधायक हैं। क्वेश्चन नंबर तिरतालीस है, हरियाणा सरकार ने कितने प्रतिशत राशन डिपो महिलाओं के नाम करने की घोषणा की? इनके आगे भी जो भी राशन डिपो जिस गांव में खोले जाएंगे उनमें महिलाओं को तैंतीस प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, हरियाणा सरकार ने ड्राइविंग लाइसेंस के लिए कौन सा एक्ट लागू किया?
तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो उन्नीस सौ नवासी मोटर व्हीकल एक्ट लागू किया। ये है क्या, ये भी आपके लिए बता देता हूँ, इंपॉर्टेंट है। वैसे बता देता हूँ आपको इनकी अब क्या था, पहले तक हम अपना जो भी लाइसेंस या ड्राइविंग लाइसेंस बनाना चाहते थे उन्हें हम एक दिन ही जाकर वहाँ पर अपना जो भी का चलवा कर दिखवाना था, गाड़ी ट्रैक्टर चला के दिखा के बना देते थे लग, लेकिन अब आपको लगभग एक महीने लग वहाँ पर ट्रेनिंग दी जाएगी, तभी आपको ये ड्राइविंग लाइसेंस मिलेगा इस एक्ट के तहत, क्योंकि हरियाणा में ज़्यादातर एक्सीडेंट होते हैं बिना ऐसे ही दिए ड्राइविंग लाइसेंस देते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, हरियाणा के किस विधायक को हरियाणा बेस्ट विधायक अवार्ड 2020-21 मिला है? आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, तो किसे मिला है? तो ऑप्शन सी अभय सिंह यादव और वरुण चौधरी दोनों को हरियाणा बेस्ट विधायक 2020-21 का अवार्ड मिला है। ये कहाँ से विधायक इनके बारे में बता देता हूँ। अम्बाला के मुलाना से है कांग्रेस के विधायक वरुण चौधरी और नारनौल नारनौल इनके महेंद्रगढ़ के नागल चौधरी से विधायक है अभय सिंह यादव। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, हरियाणा के किस जिले को पैराग्लाइडिंग व ट्रैकिंग का केंद्र बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा पंचकूला जिले के पिंजौर को। नेक्स्ट है इनके पंचकूला जिले के जो भी मोरनी टिकर ताल है उसे मनाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, भारतीय इनकी प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना लागू करने वाला हरियाणा देश का कौन सा राज्य बना? तो हरियाणा सा पहला राज्य बना है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, हरियाणा के किस पुलिस स्टेशन को बेस्ट पुलिस स्टेशन 2020 के लिए चयन किया गया? आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, तो किसे चयन किया गया? तो तरावंडी। तरावंडी कहाँ पर शायद आपको पता होगा, बता देता हूँ फिर भी मैं आपको। करनाल के तरावंडी थाना को देश के सर्वश्रेष्ठ पुलिस थानों में शामिल किया गया और उसे बेस्ट पुलिस स्टेशन 2020 का प्रमाण पत्र मिला है। क्वेश्चन नंबर उनचास है, हरियाणा सरकार ने हरिहर योजना किसके लिए लागू की है? तो अनाथ बच्चों के लिए। क्वेश्चन नंबर पचास है, हरियाणा सरकार ने कितने प्रतिशत पानी का पुनः उपयोग का लक्ष्य रखा है? तो 25 प्रतिशत पानी का ये पुनः उपयोग का लक्ष्य रखा है 2021 में, और 2022 में रखा है 60 प्रतिशत पानी के पुनः उपयोग का। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, हरियाणा के किस जिले में बिजली की समस्याओं के समाधान के लिए फ्रंट ऑफिस स्थापित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा गुरुग्राम में, जिन क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा उद्योग है, इनकी जो भी समस्या ये इसी से सुलझा सुलझा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बावन है, हरियाणा राज्य किस वर्ष तक हर घर नल जल योजना के लक्ष्य को प्राप्त कर लेगा? तो कब तक प्राप्त कर लेगा? तो वर्ष 2022 तक, और वर्ष 2022 तक ही मलेरिया मुक्त करने का लक्ष्य रखा है, ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों शायद मैं आपको जल्दी जल्दी करा रहा हूँ और कुछ अक्सर में मिस्टेक हो जाती है तो प्लीज़ माफ़ कर देना। और बता देता हूँ इसके बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट, हरियाणा के पांच जिलों को हर घर नल जल योजना से जोड़ दिया गया है और सबसे पहले अपने ज़िले में सौ प्रतिशत कनेक्शन देने वाला पंचकूला हरियाणा का पहला जिला बना था और अम्बाला बना था दूसरा जिला। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, हरियाणा राज्य में पहली बार किसके चुनाव ईवीएम से करवाए जाएंगे? आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, तो पंचायत समिति के।
क्वेश्चन नंबर चौवन है, मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार उत्थान योजना को राज्य में लागू करने के लिए किस स्तर पर टास्क फोर्स का गठन किया गया? फोर्स का तो जिला और राज्य स्तर दोनों पर। क्वेश्चन नंबर पचपन है, हरियाणा के किस जिले में झींगा मछली लवणता प्रभावित क्षेत्र विकसित करने के लिए उत्कृष्टता केंद्र बनाया जाएगा? तो यह बनाया जाएगा ऑप्शन सी, तो भिवानी के गरबा गांव में बनाया जाएगा झींगा मछली के लिए लवणता प्रभावित क्षेत्र विकसित करने के लिए। और आपको बताया था मैंने हिसार के चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय में हरियाणा की पहली जैविक सब्जी जैविक सब्जी उत्कृष्टता केंद्र भी बनाया जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छप्पन, दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम का सीजीआरएफ कार्यालय कहाँ स्थापित किया गया है? तो स्थापित किया है गुरुग्राम में। ये पहले हिसार में था, हिसार से इसे आप शिफ्ट करके गुरुग्राम कर दिया है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, hssc का नए चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो नए चेयरमैन नियुक्त किया गया ऑप्शन सी भोपाल सिंह, और ये यमुनानगर के खदरी गांव से बिलोंग करते हैं भोपाल सिंह। और hssc की स्थापना हुई थी अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ सत्तर को, मुख्यालय पंचकूला में। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, वर्तमान में हरियाणा राज्य में प्रति व्यक्ति दूध उपलब्धता कितने ग्राम हो गई है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, तो ग्यारह सौ बयालीस, पहले ग्यारह सौ बत्तीस थी, अब ग्यारह सौ बयालीस हो गई है। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, हरियाणा सरकार राज्य में टीबी के मरीजों को निक्षय पोषण योजना के तहत कितने रुपए प्रति माह देगी? तो ये देगी पाँच सौ रुपये। क्वेश्चन नंबर साठ है, हरियाणा के किस जिले की शेफाली वर्मा दुनिया में सबसे कम उम्र की नंबर वन बल्लेबाज बनी है? तो ये किस कहाँ से बिलोंग करती है? तो ये रोहतक से बिलोंग करती है। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, हरियाणा के किस जिले के रोहतास खिलाड़ी ने किलिमंजारो की चोटी पर चौबीस घंटे रुककर विश्व रिकॉर्ड बनाया? तो किस जिले से बिलोंग करते हैं? तो बिलोंग करते हैं ऑप्शन बी हिसार के मल्लापुर गांव से। क्वेश्चन नंबर बासठ है, हाल ही में किस गांव में नई पंचायत का गठन हुआ है? तो लहराथे गांव में। प्रदेश सरकार ने फतेहाबाद जिले के जाखल ब्लॉक के गांव सकरपुरा से अलग कर कर लहराथे को अलग पंचायत का दर्जा दिया है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, हरियाणा के कितने जिलों में एआरटी केंद्र यानी कि सेंटर खोले जाएंगे? तो सात जिलों में। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, हरियाणा सरकार ने विभिन्न सरकारी विभागों को वस्तुओं खरीदने के लिए कितने करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? तो दी है ऑप्शन सी चार सौ करोड़ रुपए की। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, हरियाणा के कितने स्थानों को डिजिटल इंडिया लैंड रिकॉर्ड आधुनिकीकरण कार्यक्रम के लिए चयनित किया गया है? तो दो स्थानों को। और ये दो स्थान कौन से है? गुरुग्राम की मानेसर तहसील, करनाल का सिरसी गांव। और करनाल का सिरसी गांव हरियाणा का पहला लाल डोरा मुक्त गांव भी बना था और मानेसर हरियाणा का ग्यारहवां नया नगर निगम भी बना है और इसमें एक सौ अट्ठाईस गाँव को शामिल किया गया, ये भी आपको याद रखना, एक सौ उनतीस गाँव को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियासठ, सिरसा के खेरका युवा क्लब और यमुनानगर की सोनिया सैनी को राज्य स्तरीय पुरस्कार से किसे सम्मानित किया? तो किसी ने सम्मानित किया था? तो ऑप्शन सी संदीप सिंह हमारे खेल मंत्री है, पेवा से इनका चुनाव क्षेत्र है।
क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, हरियाणा सरकार ने स्वास्थ्य विभाग का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया है? तो वीना सिंह को। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, हरियाणा सरकार ने गांवों के विकास संबंधित सुझाव देने के लिए किस पोर्टल की शुरुआत की थी? तो ग्राम दर्शन पोर्टल की। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, हरियाणा के किस मंडल में पहला साइबर थाना स्थापित किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो हिसार मंडल में कहा है ये, तो हिसार मंडल में पहला साइबर थाना स्थापित किया गया है। और हरियाणा में छह मंडल है, अम्बाला, करनाल, रोहतक, हिसार, गुरुग्राम, फरीदाबाद। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तर, हरियाणा के किस जिले में दी गर्ल गुरुकुल स्थापित की गई है? तो किस जिले में स्थापित की गई है? तो ऑप्शन डी कैथल जिले में। कैथल जिले के कलायतल के, के लंबा खेड़ी गांव के पास ये दी गर्ल गुरुकुल स्थापित की गई है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, हरियाणा के किस शहर ने digital mammography mobile bus launch की है? तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो चंडीगढ़ शहर ने। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, मलेरिया मुक्त मेवात अभियान के दूसरे चरण की शुरुआत किसने की है? तो अनिल विज ने की है, हमारे स्वास्थ्य मंत्री है। अम्बाला से इनका विधायक क्षेत्र, इनकी विधायक हैं। और हरियाणा सरकार ने 2022 तक हरियाणा को मलेरिया मुक्त करने का लक्ष्य भी रखा है। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, हरियाणा सरकार ने राष्ट्रीय जल मिशन को राज्य में कब तक लागू करने का लक्ष्य रखा है? तो 2022 तक लक्ष्य लक्ष्य को पालू पालेगी इनकी, ऐसे मान लो आप लक्ष्य को प्राप्त कर लेगी। और दोस्तों आप कमेंट जरूर करना कितने क्वेश्चन ठीक पाए, तो प्लीज़ मैं आपको बता रहा हूँ ताकि मुझे पता चल सके आपको कितने क्वेश्चन पहले ऐसे आते थे। दोस्तों और लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। दोस्तों नेक्स्ट पार्ट आपको जल्दी मिल जाएगा और पूरे अप्रैल महीने की PDF फाइल वहीं पर मिल जाएगी फुल एक्सप्लेनेशन के साथ, और आप आसानी से पढ़ सकते हैं। सो क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, परिवार नियोजन जैसे कार्यक्रम के लिए अंतरा हरी सॉफ्टवेयर किसने लॉन्च किया था? तो ये भी लॉन्च किया था अनिल विज ने, स्वास्थ्य मंत्री है। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, हरियाणा के किस जिले के जोगेंद्र सिंह को मेडल फॉर गैलेंट्री पुरस्कार मिला है? तो किस जिले से बिलोंग करते हैं? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो जींद जिले से बिलोंग करते हैं। जींद जिले के गांव कौन सा इनका ये भी बता देता हूँ आपके, जींद जिले के बुआना निवासी, बुआना गांव से बिलोंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, हाल ही में किसने अपने जीवन पर लिखित राजगिरी से राजभवन नामक पुस्तक का विमोचन किया? तो लिखी गई है सत्यदेव नारायण आर्य के जीवन पर, और इन्हीं ने ही अपने जीवन पर लिखी पुस्तक राजगिरी से राजभवन का विमोचन किया, और यह हरियाणा के राज्यपाल हैं। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, हरियाणा के कितने खिलाड़ियों का Poland youth world boxing championship में चयन हुआ? तो कितने खिलाड़ियों का हुआ? तो दस खिलाड़ियों का।
क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, हाल ही में नाबार्ड ने हरियाणा को वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए कितने करोड़ रुपए का ऋण देने की घोषणा की है? तो ऋण देने की घोषणा की है ऑप्शन सी एक करोड़ चौवन हजार करोड़ लाख की। और दोस्तों नाबार्ड की स्थापना हुई थी 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को, हेडक्वार्टर मुंबई में, अध्यक्ष गोविंद राजोले चिंटीला। दोस्तों ये पार्ट वन था, पार्ट टू आपको जल्दी मिल जाएगा और PDF सभी मिल जाएगी। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना, और जो मैंने जल्दी जल्दी में कुछ गलत बोला उसके लिए भी माफ़ कर देना। Thank you so much आपका वीडियो देखने के लिए।